Legal dictation 90 शब्द प्रति मिनट dictation start. उक्त प्रक्रिया में भाग लेने के बाद याचिकाकर्ताओं को अब स्वयं प्रक्रिया को चुनौती देने से रोक दिया गया है और यह भी जब जहां तक विभाग का संबंध है, भर्ती प्रक्रिया स्वयं पूरी हो चुकी है विराम। इसके अलावा दिनांक 25 तीन 2003 के कार्यालय आदेश में प्रश्न में भर्ती आयोजित करने या पूरी करने की प्रक्रिया के लिए विशेष रूप से प्रावधान किया गया है और उक्त आदेश के माध्यम से यह विशेष रूप से स्पष्ट किया गया है कि उम्मीदवारों द्वारा दी गई वरीयता के आधार पर जिलेवार मेरिट सूची तैयार की जाएगी और इसे संबंधित जिला परिषदों को भेजा जाएगा विराम। तब संबंधित जिला परिषद उम्मीदवार के दस्तावेजों और उपयुक्तता के सत्यापन के बाद उम्मीदवार को उसकी योग्यता के आधार पर नियुक्ति की पेशकश करेगा विराम। पैरा चेंज। 2000 की भर्ती प्रक्रिया के बाद 2001 की भर्ती प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है और यह पूरी भी हो चुकी है तथा रहस्य द्वारा नई भर्ती प्रक्रिया पर विचार किया जा रहा है विराम। यहाँ तक कि रिक्त सीटों के लिए ताज़ा विज्ञापन दो आठ दो हज़ार एक को जारी किया गया था, हालांकि बाद में इसे छः चार दो हज़ार दो को वापस ले लिया गया था विराम। लेकिन यह स्पष्ट है कि शेष रिक्तियों को आगे बढ़ाया गया है और 2002 की प्रक्रिया सभी उद्देश्यों के लिए समाप्त हो गई विराम। पैरा चेंज। विद्वान ए जी ने विज्ञापन के खंड आठ पर भरोसा किया, जिसमें विशेष रूप से भर्ती के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया का प्रावधान था, जिसमें उपर्युक्त प्रक्रिया निर्धारित की गई थी विराम। विद्वान ए ए जी ने आगे उम्मीदवारों द्वारा इस आशय की घोषणा की और इशारा किया कि ये इस तथ्य से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि वर्तमान चयन से पहले दस्तावेजों का सत्यापन नहीं किया गया है, उन्हें नियुक्ति के समय इन्हें प्रस्तुत करना होगा विराम। इसका मतलब यह है कि शुरुआत में ही यह स्पष्ट था कि उम्मीदवारों द्वारा प्रदान की गई ऑनलाइन जानकारी के आधार पर चयन सूची जारी करने और फिर नियुक्ति प्रदान करने से पहले दस्तावेजों को सत्यापित करने के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया थी विराम। इसलिए विज्ञापन की शर्तों के अनुसार प्रक्रिया को अपनाने में विभाग सही था और उक्त प्रक्रिया में भाग लेने वाले उम्मीदवार अब पूरी प्रक्रिया को ही चुनौती नहीं दे सकते हैं विराम। पैराचेंज। यह भी प्रस्तुत किया गया है कि इस न्यायालय द्वारा पारित आदेशों अनुसरण में प्रतीक्षा आरक्षित सूची विभाग द्वारा नौ चार दो हज़ार तीन को बहुत अच्छी तरह से जारी की गई थी और इसे प्रभावी भी किया गया था विराम। यह याचिकाकर्ताओं का मामला नहीं है कि नौ चार दो हज़ार तीन की आरक्षित सूची पर कार्रवाई नहीं की गई थी या उसे प्रभावी नहीं किया गया था विराम। तथापि उन्नीस सौ छियानवे के नियमों के नियम दो सौ सतहत्तर एक के अनुसार आरक्षित सूची छः महीने की अवधि के बाद अपनी पवित्रता खो देती है विराम। पैराचेंज। अधिवक्ता ने आगे कहा कि नियम दो सौ सतहत्तर ए में किसी प्रतीक्षा सूची का उल्लेख नहीं है विराम। प्रावधान केवल एक आरक्षित सूची प्रदान करता है और यह भी अंतिम रूप से सूचित रिक्तियों के 50 प्रतिशत तक वर्तमान मामले में शेष रिक्त सीटों की कुल संख्या की सीमा तक प्रतीक्षा आरक्षित सूची पहले ही जारी की जा चुकी है, जो स्पष्ट रूप से अंतिम सूचित रिक्तियों का 50 प्रतिशत से अधिक है विराम। इसलिए नियम दो सौ सतहत्तर ए के संदर्भ में कोई और आरक्षित सूची जारी नहीं की जा सकती है, क्योंकि नियम दो सौ सतहत्तर ए का अनुपालन प्रतिवादी विभाग द्वारा अपने पत्र और भावना में किया गया है विराम। वर्तमान याचिकाओं में प्रार्थना अंततः दूसरी प्रतीक्षा आरक्षित सूची जारी करने के लिए है, जिसे कानून के किसी भी प्रावधान के तहत स्वीकार्य नहीं कहा जा सकता है विराम कोई भी कानून दूसरी प्रतीक्षा आरक्षित सूची जारी करने का प्रावधान नहीं करता है विराम स्टॉप।